इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Bacigyl-N Suspension एक एंटीबायोटिक दवा है जो कई तरह के बैक्टीरिया और परजीवी संक्रमण के खिलाफ असरदार है। बच्चों में इसका उपयोग दांतों, फेफड़ों, जठरांत्र संबंधी मार्ग, मूत्रपथ और जननांग पथ के संक्रमण के इलाज के लिए किया जाता है। अपने बच्चे को Bacigyl-N Suspension को मौखिक रूप से दें, अधिमानतः एक नियत समय पर, या तो खाने से पहले या बाद में। यदि आपके बच्चे का पेट खराब हो जाता है तो उसे भोजन के साथ देना पसंद करें। आमतौर पर निर्धारित आवृत्ति दिन में दो बार, एक बार सुबह और एक बार शाम को होती है। यदि आपका बच्चा सेवन के 30 मिनट के भीतर उल्टी करता है तो वही खुराक दोहराएं, लेकिन अगली खुराक का समय होने पर खुराक को कभी भी दोगुना न करें। खुराक और अवधि संक्रमण के प्रकार और गंभीरता आपके बच्चे की उम्र और शरीर के वजन पर निर्भर करती है, इसलिए डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक, समय और तरीके से चिपके रहें। इस दवा को लेने के बाद कुछ बच्चों में मामूली और अस्थायी दुष्प्रभाव हो सकते हैं। इनमें मतली, उल्टी, धातु का स्वाद, सिरदर्द, भूख न लगना, पेट में ऐंठन और त्वचा पर हल्के लाल चकत्ते शामिल हैं। जब आपके बच्चे का शरीर दवा के अनुकूल हो जाता है तो ये दुष्प्रभाव आमतौर पर दूर हो जाते हैं। हालांकि, यदि वे लंबे समय तक बने रहते हैं या आपके बच्चे को परेशान करना शुरू कर देते हैं तो आपको बिना किसी देरी के अपने बच्चे के डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। आपके बच्चे के डॉक्टर को इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि क्या आपके बच्चे को कभी भी एलर्जी, हृदय की समस्या, यकृत की दुर्बलता और गुर्दे की खराबी का कोई पिछला प्रकरण हुआ है। यह आपके बच्चे के समग्र उपचार की योजना बनाने में डॉक्टर का मार्गदर्शन करेगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।